Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
We the people का जो कंसेप्ट है वो बहुत साधारण सा, बहुत सरल सा, इतना सरल है कि उसको चींटी भी जानती है, और इतना मुश्किल है कि हमारे नेता और हमारे अगुआ और हमारे संगठनों के प्रधान, हमारे भाषणबाज, हमारे बुद्धिजीवी, हमारे डॉक्टर, हमारे पीएचडी, हमारे बड़े-बड़े लोग वो नहीं जानते। चींटी जैसी चीज जो ना पढ़ी है, ना लिखी है, ना गुनी है, ना बोल सकती है, ना लिख सकती है, ना यूनिवर्सिटी जा सकती है, उसको समझ में आता है कंसेप्ट we the people समण संघ का। और जिन्होंने बड़े-बड़े पोथी पत्रे पढ़ लिए उनसे भाषण पूरे दिन का करा लो, बहस पूरे दिन की करा लो, तर्क पूरे दिन का करा लो, और कंसेप्ट में जीरो बटे जीरो। जो बच्चे हैं छोटे वो भी जानते हैं कि ये कंसेप्ट क्या है। कहीं बच्चों की अगर छोटी गाड़ी फंस जाए तो तुरंत सारे बच्चे आ जाते हैं धक्का मारने के लिए, और उस धक्के मार के गाड़ी को निकाल लेते हैं। अकेला बच्चा नहीं निकाल पाता। उन बच्चों को भी पता है क्योंकि नेचुरल कंसेप्ट है, और इस नेचुरल कंसेप्ट को अननेचुरल बनाने में कितने सारे लोगों ने मेहनत की है, इस कंसेप्ट को हमसे हटाने में कितने सारे लोगों ने मेहनत की है, इसको अगर आप जानेंगे समझेंगे तो ताज्जुब करेंगे। दो सेनाएं आपस में खड़ी हुई हैं लड़ने के लिए तैयार। एक सेना के पास में बहुत बड़े हथियार हैं, आधुनिक हथियार, एक से एक बढ़िया बंदूक, एक से एक बढ़िया तोप, एक से एक बढ़िया गोला। और दूसरी सेना के पास में हथियार के नाम पे सब्जी काटने का चाकू। रात को दोनों सेनाएं अपने अपने खेमे में सो रही हैं और सुबह उनको युद्ध के लिए लड़ना है। तो जिसके पास चाकू है वो सेना कैसे लड़े? तो उसके कुछ होशियार लोग रात को जाके दूसरी सेना में से उसके हथियारों को चुरा लाते हैं।
और अपनी सेना में ले आते हैं। तो सेना के जो सिपाही हैं, जिनको सुबह लड़ना है, जब वो हथियार देखते हैं कि हमारे पास रात को हथियार नहीं थे और अब हथियार आ गए तो पूछते हैं हथियार कहाँ से आए? तो कहते हैं सामने वाली सेना जो है उसके चुरा लाए हम। तो वो कहते हैं हम तो लड़ेंगे नहीं इन हथियारों से, ये हथियार तो हमारे नहीं है, ये तो चोरी के हथियार हैं, ये तो दूसरे के हथियार हैं, ये तो अधर्म है, ये तो अधर्म है। तो जो समझदार लोग होते हैं उसके दो कान पे मारते हैं और सेना से निकाल के कहते हैं इनको मुर्गा बनाओ, इनको गधा बना के, टट्टू बना के उनके ऊपर सामान ला दो। अरे हथियार से गोली चलानी है या पूजा पाठ करेगा? हथियार से तो गोली चलती है, बंदूक से तो गोली चलती है। तेरा जो काम है वो ये है कि तुझे गोली चलानी है सामने से, क्या तुझे देखना है कि ये चोरी की है, ये कहाँ से आई कहाँ से नहीं आई। इसलिए नियम बना कि युद्ध में सब जायज है, और फिर बाद में नियम बना कि मोहब्बत में और जंग में सब जायज है। ये तो मोहब्बत करने वालों ने उसमें जोड़ दिया। असली काम यह है कि युद्ध में जंग में सब जायज है, साम दाम दंड भेद छल कपट। सामाजिक युद्धों के अंदर जो सामाजिक बदलाव के युद्ध होते हैं, जो क्रांति लाने के युद्ध होते हैं, जो संखती सांस्कृतिक कल्चरल युद्ध होते हैं, उसमें हथियार नहीं चलते। जो राजनीतिक युद्ध होते हैं उनमें हथियार चलते हैं, मगर सामाजिक युद्ध के जो वेपन हैं, जो हथियार हैं, वो बड़े घातक हैं। वो तोप से और बंदूक से भी ज्यादा घातक हैं, क्योंकि तोप और बंदूक तो एक बार चली, ठुन हुई आवाज और काम खत्म, लग गया गोला तो ठीक है, नहीं लगा गोला तो अपने घर जाओ। मगर जो सामाजिक क्रांति के जो गोले बारूद हैं और जो हथियार हैं, वो जब चलते हैं तो सैकड़ों साल तक असर करते हैं। और थोड़ा सा उनको खाद पानी देते रहो, थोड़ा सा उनको सफाई सफाई करते रहो, तो वो लगातार चलते रहते हैं। इनको पहचानने वाले जो लोग होते हैं कि ये सामाजिक गोला बारूद हथियार कौन से हैं जो युद्ध में काम करते हैं, सामाजिक युद्ध में, वो बड़े समझदार और शातिर लोग होते हैं। और जो मूर्ख होते हैं वो उनको समझ नहीं पाते, जो मूढ़ होते हैं वो समझ नहीं पाते। ये जो क्रांति होती है, प्रति क्रांति होती है, फिर क्रांति होती है, फिर क्रांति होती है, प्रति क्रांति होती है, ये लगातार चलती रहती है। सामाजिक हथियारों के अंदर जो सामाजिक प्रॉपर्टी है, जो सोशल प्रॉपर्टियां हैं, उन पे हमला किया जाता है और उन पे हमला करके उनको अपने खेमे में लाया जाता है और उन पे अपनी मोहर लगाई जाती है कि अब ये हमारे हथियार हैं। ठीक वैसे जैसे दुश्मन के हथियारों को अपने खेमे में लाके कहते हैं कि अब ये हमारे हैं क्योंकि हमने कब्जा कर लिया। सामाजिक जो प्रॉपर्टियाँ होती हैं, जो समाज की जायदाद होती हैं, वो पैसा नहीं होती, वो खेत खलियान नहीं होते, वो कपड़े लत्ते नहीं होते। जो सामाजिक प्रॉपर्टियाँ होती हैं समाज की, वो होती हैं उसकी कल्चर, उसकी संस्कृति, उसकी संस्कृति, उसके रीति रिवाज, उसकी परंपराएँ, उसकी मान्यताएँ, उसकी शिक्षा। ये सारी चीज़ें जो वो पूरी ज़िंदगी सीखते हैं, जो जानवर से मनुष्य बनने में उन्होंने सीखी हैं, ये उनकी किसी समाज की असली प्रॉपर्टी होती है। और इसको छीनकर तीन तरीके इसके छीनने के हैं। या तो इसको नष्ट कर दिया जाए, नेस्ताबूत कर दिया जाए, या इसमें मिक्स कर दिया जाए, और या इसको अपने नाम लिख लिया जाए। और समझदार लड़ने वाला तीनों काम करता है, एक काम नहीं करता। और जो बेवकूफ़ होता है वो हमेशा तेरा और मेरा करता रहता, तेरा मेरा, ये तेरा ये मेरा, ये तेरा ये मेरा। ऐसे बेवकूफ़ लोग जितने भी होते हैं वो युद्ध में गधे के लायक होते हैं, उनको सामान लाद के, टट्टू मार के, लात मार के निकाल देना चाहिए, क्योंकि सामाजिक युद्ध बहुत गंभीर और खतरनाक होते हैं। अगर इसकी रणनीति और कूटनीति समझ में नहीं आती है तो महापुरुषों को देखना चाहिए, तो महापुरुषों से सीखना चाहिए। और महापुरुषों से सीखने की हिम्मत नहीं है तो जिसको दुश्मन दुश्मन करते रहते हो, जिसको पूरे दिन रटते रहते हो, जिसको पूरे दिन याद करते रहते हो, उससे सीखना चाहिए कि वो क्या-क्या संस्कृत रूप में, सांस्कृतिक रूप में क्या-क्या आपसे ले गया और क्या-क्या अपने नाम लिखवा गया और क्या-क्या उसने बदल दिया और क्या-क्या उसने नष्ट कर दिया। अगर इसकी पहचान नहीं है तो घर लौट जाना चाहिए, उसके बस की युद्ध लड़ना नहीं है। ये जो सामाजिक युद्ध है इसकी बहुत बारीक बारीक चीजें होती हैं। कोई सेना जब कहीं जाती है युद्ध लड़ने के लिए किसी देश में, तो अपने साथ हथियार के अलावा, घोड़ों के अलावा, डंडों के अलावा, तोपों के अलावा कुछ नहीं लेके जाती। अपने बीबी बच्चे तो कभी नहीं लेके जाती, ना ही वो अपनी कल्चर लेके जाती है, ना ही अपनी संस्कृति लेके जाती है। वो सिर्फ नौजवानों को लेके लेके जाती है जो उसके रंगरूट और सिपाही होते हैं। और जब वो उस देश पे कब्जा कर लेती है और वहाँ डेरा जमा लेती है, तो वहाँ के लोगों को परमानेंट गुलाम बनाने के लिए वो उनकी संस्कृति में घुस जाते हैं, उनकी परंपराओं में घुस जाते हैं, उनके मीठे मीठे बन जाते हैं।
और उनकी संस्कृति में अपनी संस्कृति को मिक्स करने की कोशिश करते हैं। उनकी या तो उनकी संस्कृति को खत्म कर देंगे, उनकी कल्चर को, उनकी परंपरा को, उनकी भाषा को, उनकी वेशभूषा को, उनके कपड़े को, उनको पहनावे को, उनके खान पान को, या उसमें अपना नाम लिख देंगे कि ये तो हमारा है, ये तो हमारा है, ये तो हमारा है, या मिक्स कर लेते हैं, तुम्हारा भी है हमारा भी है, धीरे धीरे करके खत्म कर देते हैं। बुद्ध ने सामाजिक लड़ाई के क्रांति के जितने भी वेपन बनाए, जितने भी हथियार बनाए, उससे बेहतर हथियार पूरी दुनिया में सामाजिक क्रांति के किसी के पास नहीं है, किसी के पास नहीं है। जो नियम बनाए, जो संस्कृति बनाई, जो स-, जो पूरा पूरा वेपन बनाया, जो परंपराएं बनाई, जो नियम बनाए, इसलिए सम्राट अशोक जैसा व्यक्ति जीतता है और राज करता है और महाभारत बनाता है और यहाँ के लोग खुशहाल हो जाते हैं। मगर प्रति क्रांति के बाद प्रति क्रांति तभी से आरंभ हो जाती है जब से कोई व्यक्ति क्रांति करता है। इसलिए बुद्ध जैसा व्यक्ति कहता है हजार साल तक चलेगा भाई, अगर मेंटेन कर सकते हो तो कर लेना। तो मेंटेन करते करते भी पंद्रह सौ साल चला, फिर मिक्स हो गया, फिर खत्म कर दिया। तो बुद्ध की जो जितनी अच्छी बातें थी वो सारी बातें लोगों ने अपने नाम लिखवा ली। जो चौरासी हजार सम्राट अशोक ने स्तूप बनवाए, शिलाएं बनवाई, जानवरों की अस्पताल बनवाए, आदमियों के अस्पताल बनवाए, लोगों के रोग को, मानसिक रोगों को खत्म करने के रोगालय बनवाए, चिकित्सालय बनवाए, विचिकित्सालय बनवाए, पानी की प्याऊ बनवाई, सराय बनवाए, होटल बनवाए, कहाँ गए? वो कहीं गए नहीं, पत्थर के बने हुए थे। तो तीन काम हुए, कुछ को तो बिल्कुल खत्म कर दिया, तोड़ दिया, कुछ में मिलावट कर दी और कुछ अपने नाम लिखवा लिए कि ये हमारे हैं। तो चौरासी हजार ढूंढते रहो कहाँ गए, वो चले गए। क्योंकि जो लोग बाहर से आए उनके कोई स्ट्रक्चर या कोई मंदिर या कोई स्तूप या कुछ ऐसे बनाने की कोई परंपरा नहीं रही। वो लोग खाना बदोश लोग आए जो बाहर से आए थे, उनकी एक परंपरा थी कि वो जंगल में जानवर मारते थे, वहीं पे लकड़ी इकट्ठी करते थे, वहीं पे आग जलाते थे, उसमें जानवर को भूनते थे और वहीं खाते थे, उसको कई नाम से जानते हैं। इतनी परंपरा उनकी रही है। कोई किसी के देश में जाके बिल्डिंग नहीं बनाता, उन बिल्डिंगों पे कब्जा करता है। कोई किसी के देश में जाके कल्चर नहीं बनाता, फेस्टिवल नहीं बनाता, फेस्टिवलों पे कब्जा करता है या उनको खत्म करता है या उनको बदलता है। जैसे मुगल यहां आए तो मुगल यहां जितने भी लोग जो मुस्लिम बने हैं उनका कल्चर यहाँ के लोगों से मिलता है, खाना पीना, शकल सूरत, दांत सब चीज मिलती है, भाषा बोली सब मिलती है। ईसाई आए तो ईसाइयों के बाद सारी चीज यहाँ बनती है।
तो यहाँ जितने भी लोग आते गए, वो यहाँ की कल्चर को मिक्स करते रहे, बनाते रहे। इसलिए यहाँ की जो कल्चर है वो मिक्सिंग ऑफ़ बंडल है, बंडल ऑफ़ मिक्सिंग है, यानी मिक्सचर का बंडल है। और यहाँ के जो लोग हैं, वो भी बहुत हाइब्रिड है, वो शुद्ध लोग नहीं रह गए, उनमें बहुत सारे लोग मिक्स हो चुके हैं, उनकी मिक्स ब्रीड बन चुकी है, हाइब्रिड है। भारत हाइब्रिड मिक्स ब्रीड का जंगल है, यहाँ शुद्ध लोग नहीं बचे हुए। इसलिए बुद्ध के जितने वेपन थे वो सारे वेपन उन लोगों ने इस्तेमाल कर लिए और कितनी बारीक बारीक चीज़ें इस्तेमाल की कि बुद्ध का जो संगठित करने का फार्मूला था, जो संघ बनाने का फार्मूला था, वो भी ले लिया। बुद्ध की जो किताब थी धम्मपद, जो भगवंतु वदेन धम्मपद बोला करते थे, जिसको भगवंतु वदेन धम्मपद गीता बोला करते थे उसको, वो वो भी ले गए, उसके अंदर गॉड मिला दिया और उसके अंदर आत्मा और परमात्मा मिला दिया। टोटल किताब वही है, क्योंकि हम पढ़ते नहीं, हम देखते नहीं, हम जानते नहीं, और जो पढ़ते हैं जानते हैं वो बताते नहीं। तो इसको चेक कर लीजिए, आपको सब चीजें उसमें सेम मिलेंगी। भाषा अलग की होगी तो भाषा का मिक्सिंग हो गया। पाली जो सरल भाषा थी उसको कब्जे में कर लिया और उसमें आधा रे लगा के, श लगा के, हलंत लगा के, ड़े लगा के अपने नाम कर ली, तो संस्कारित कर ली। तो ईमानदारी ये दिखाई कि उसका नाम संस्कृति रखा और संस्कारित कर ली, तो संस्कारित हो गई, संखारित हो गई, तो उनकी अपनी हो गई, ये हमारी है। और उसका वो बाकायदा मेंटेन करके रखते हैं कि पुरानी है, नई है, फलाना ढाना है। तो बाबा साहब ने हमको कहा पाली पढ़ो, सोलहवां वॉल्यूम दिया, पर हम तो जीरो बटे सन्नाटा, कौन पढ़े? हम तो राजनीति पे बहस करेंगे, हम तो सीधे सीधे प्रधानमंत्री बनने पे बहस करेंगे, हम तो सीधे सीधे मुख्यमंत्री बनने के लिए बहस करेंगे, इकट्ठे करेंगे तो मुख्यमंत्री बनने के लिए, प्रधानमंत्री, हमारा क्या मतलब किताबों से? बाबा साहब वार्ड में दे गए, बात ठीक है दे गए तो काम खत्म हो गया, तो उसी पर अड़े रहेंगे, उसी पर अटकेंगे हम तो, तो उस पर आगे नहीं बढ़ेंगे। तो प्रियम्बल कहता है विचार की स्वतंत्रता, तो हम तो विचार की स्वतंत्रता करेंगे नहीं, हम तो बंद विचार करेंगे। जो विचार हमें एक बार दे दिया बस उसको हम बंद कर देंगे और बंद विचार पर रहेंगे। बाबा साहब ने हमको ये कह दिया ये बंद विचार करेंगे, बाबा साहब ने ये नहीं, ये कहा है कि विचार की स्वतंत्रता है, इस बात को नहीं मानेंगे। और कोई अगर विचार की स्वतंत्रता का इस्तेमाल करेगा तो कहेंगे अरे ऐसा कह दिया और वैसा कह दिया। तो बाबा साहब कहते हैं कि जब मैंने संविधान को खुला रखा हुआ है, संविधान को बंद नहीं किया। बुद्ध कहते हैं कि जब मैंने मरते मरते ये नियम दिया है कि कोई नियम अगर अच्छा हो बाद में खराब हो जाए तो उसको बदल लेना, तो बुद्ध जैसा व्यक्ति 2600 साल पहले अपने धम्म को खोल के जाता है कि चीजें बदलती रहती हैं, बोल के जाते हैं आनंद से कि आनंद, कुछ नियम जो आपको अच्छे ना लगे बदल लेना। तो लोगों ने नियम बदल लिए, धम्म वही रहा, नियम बदल लिए। तो बाबा साहब ने संविधान दिया तो क्या कहते हैं, जो अमेंडमेंट करनी हो कर लेना, बदल लेना, खुली किताब है। और दुनिया में जिन्होंने किताब बंद कर ली उनकी बुद्धि बंद हो गई। बहुत सारी किताबें जो बंद पड़ी हुई हैं, उनके नियम बना दिए कि इन किताबों में कोई हेरफेर नहीं हो सकती, अक्षर बिंदु भी नहीं बदलेगा, उनके सबके विचार बंद हो गए। तो हमारे महापुरुषों के विचार खुले, उनकी जानकारी खुली, तो हमारे लोगों के विचार भी खुले हुए हैं। तो ये बात अच्छी तरह से हर व्यक्ति को समझनी चाहिए कि हमारे ही वेपन हमारे ही खिलाफ अगेंस्ट हो रहे हैं, उस इस्तेमाल हो रहे हैं। हमारी ही सेना से चुराए हुए, हमारे ही बुद्ध के वेपन चुराए हुए, हमारे डॉक्टर Ambedkar के वेपन चुराए हुए, हमारे ही संतों की सारी टेक्निक चुराकर हम पर इस्तेमाल हो रही है। बस लेबल बदल गया है, नाम बदल गया है, तो कैसे करोगे? तो उसको जानना चाहिए। आप मानो या ना मानो ये बात की बात है, फायदा हो तो मानो, फायदा ना हो तो मत मानो, मगर जानना चाहिए। अगर जानोगे नहीं तो पता कैसे चलेगा कि चीजें कैसे चलती हैं, सामाजिक रूप में वेपन कैसे अदला बदली होते हैं, कैसे काम करते हैं। और अगर सामाजिक युद्ध में उतरे हो और सामाजिक युद्ध में आए हो और संघ बना रहे हो और संघ बना चुके हो और लोगों को दबा दब इकट्ठा कर रहे हो, लगातार मीटिंग पे मीटिंग कर रहे हो, तो लगातार जो समझ है उसको बारीक पे बारीक करते जाओ। अगर बारीक पे बारीक समझ नहीं करते जाओगे और मोटी बुद्धि से लड़ोगे तो मोटी बुद्धि से जीत नहीं पाओगे, उनके हाथ का खिलौना बन जाओगे। इसलिए समझो इस बात को और बार बार समझो, नहीं समझ में आता तो पूछा करो इसको, ये चीज क्या है, ये रणनीति क्या है, ये कूटनीति क्या है, या बताने के लिए सब तैयार है। हालाँकि बताना नहीं चाहिए कुछ बातें, मगर फिर भी बताने को तैयार है, क्योंकि अगर सेना नालायक हो तो उसको मोटिवेट करना पड़ता है। बाबा साहब ने एक एक बात, एक एक रणनीति खुल के बताई है। और एनिलिज्म cast में तो यहां तक भी कहा है कि जो मैंने कर दिया तुम कर सकते हो क्या? जो मैंने डायनामाइट लगा दिया उन वेपन्स को, क्या तुम डायनामाइट लगा सकते हो क्या? चैलेंज भी देके जाते हैं। मगर बाबा साहब की एनालिसिस cast के डायनामाइट की बजाय उस व्यक्ति का गुणगान करने लगे जिस व्यक्ति का बाबा साहब ने कभी जिक्र नहीं किया। बाबा साहब अपना काम करते रहे, उन्होंने किसी व्यक्ति का जिक्र नहीं किया। कौन व्यक्ति हमें कितना नुकसान उठा रहा है, उन्होंने इन जनरल बताया और हमारे लोगों ने इन स्पेसिफिक कर दिया, विशेष रूप से उसको इंगित करके, और पूरे दिन दुश्मन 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 करते रहते हैं और बमड़ बमड़ करते रहते हैं। उसको सर पर बैठा लिया, उस याचक को खुदा बना दिया और ऐसा कर दिया कि हमारे बच्चे उससे डरने लगे। ये युद्ध की नीति की सबसे बड़ी हार हुई कि जिससे लड़ने जा रहे हो अगर उसी को मन मस्तिष्क में बिठा लोगे तो जीतोगे किससे? वो तो मन पे बैठ गया, वो तो मन पे राज कर रहा है और वो कुछ नहीं कहता। हमारे लोग लगे पड़े हैं उसका प्रचार करने में, अपना प्रचार नहीं करते।
तो दुश्मन दुश्मन करते करते दोस्तों को नहीं ढूंढते। तो बुद्ध ने पूरी जीवन दोस्तों को ढूंढा। अंगुलीमान जैसे व्यक्ति को भी अपनी सेना में शामिल कर लिया। ये बहुत काम का आदमी है, ये बहुत लड़ाका है, अगर ये बदल जाए और बात को मान जाए तो कितना बड़ा काम होगा। हजारों लोग इसको देख के समझ जाएँगे कि धम्म में कितनी बड़ी ताकत है, कितनी बड़ी स्ट्रेटजी है। रिस्क लिया बुद्ध ने, लोगों ने अगर मार देगा, नौ सौ निन्यानवे मार दिए फिर मार देगा, अगर नहीं नहीं जाना है जाना है, अकेले चल दिए, क्योंकि जानते थे रणनीति कूटनीति क्या कहती है। एक अंगुलीमान जिससे राजा भी डरता है, जिससे राजा की सेना भी डरती है, अगर वो बुद्ध के धम्म में आ गया और बुद्ध की बात को मान गया, एक्सेप्ट कर गया, तो राजा से भी बड़ी ताकत हो गई। जिससे राजा की सेना डरती है वो बुद्ध की सेना से हार गया, बुद्ध के धम्म से हार गया। कितनी बड़ी कूटनीति है। एक यख और यखड़ी का राज, और इतना बुद्धिमान यख और इतना बुद्धिमान यखनी कि वहाँ अच्छे अच्छे जाते थे और तर्क वितर्क में परास्त होके आते थे। तो कहा बुद्ध वहाँ मत जाना, अगर जाना है तो एक कमरे में बंद हो गए दोनों। तो लोग देखने लगे कि आज तो इनमें से एक जीतेगा एक हारेगा। रात भर तर्क वितर्क चला, रात भर बातचीत चली। यक्ष ने माना कि बुद्ध तुम्हारा ज्ञान मुझसे ऊँचा है। और वो यक्ष का राजा जो इतना बड़ा तगड़ा, इतना ज़बरदस्त आदमी था, जब उसने बुद्ध के धम्म में उनके सामने नतमस्तक किया तो क्या हुआ? यक्ष को पूरा राजा, पूरा राज नतमस्तक हो गया। तो ये कूटनीति, ये रणनीति कौन सिखाएगा? अपने पिता में अपने बाप दादा की रणनीति को ना देखोगे ना समझोगे और दूसरे के गुणगान करते रहोगे तो दूसरा ही जीतेगा, आप नहीं जीत सकते कभी। अपनी रणनीति को देखो, चश्मा बदलो तो समझ में आएगा कि हमारे महापुरुषों के कितने बड़े सेनापति और कितने बड़े राजा, कितनी बड़ी रणनीति और कितनी बड़ी कूट कूटनीति के नायक रहे हैं। कूटागार बनाए उन्होंने, कूटागार, बुद्ध ने ही कूटागार बनाए जहाँ कूटनीति बनती थी। किसी के पास कूटागार नहीं है, हमारे पास कूटागार थे। तो इसको चीज को समझते रहना चाहिए, इसको जानते रहना चाहिए, क्योंकि युद्ध में उतरे हो तो शस्त्रों को चमका लो, पहना लो, पुराने वाले शस्त्रों से बात नहीं बनेगी। तलवार अगर आपने वही पुरानी उठाई, जंग लगी उठाई, तो जीतोगे कैसे? तो धार लगा लो उसमें। तो सामाजिक वेपन्स की जो धार होती है वो विचार की होती है, मन की होती है, चिंतन की होती है, मनन की होती है, पढ़ाई की होती है, कल्चर की होती है, परंपरा की होती है, संस्कृति की होती है, भाषा की होती है, पहनावे की होती है, और कहाँ कहाँ हमारे लोग बिखरे हुए हैं उनकी होती है। वही काम बुद्ध ने किया। तो पैदल ही लोगों को ढूंढा, जीतते चले गए, बताते चले गए, सीखते चले गए, सिखाते चले गए और अपनी पुरानी कल्चर को खींच लाए। जो पुरानी कल्चर थी जिसमें शराब नहीं पीता था हमारा आदमी, वो वापस ले आए।
सुरामेर मज्जा करके। जो व्यभिचार वाली जो कल्चर थी, जो हमारी कल्चर नहीं थी, व्यभिचार हटा दिया उसमें तो अपनी कल्चर वापस ले आए, अपनी संस्कृति वापस ले आए। हमारे बच्चे झूठ नहीं बोला करते थे, झूठ सिखा दिया तो झूठ हटा दिया लोगों से तो अपनी कल्चर वापस ले आए। तो हमारे लोग किलिंग नहीं करते थे, अननेसेसरी किसी को मारते नहीं थे, अपने परिवार में, दुश्मन को तो मारते थे, अपने परिवार में तो वो ले आए कि भाई अपने परिवारों में नहीं लड़ना है। कितनी बड़ी रणनीति लेके आए। वो रणनीति छोटी सी अपना लो। हमारे जो लोग हैं आपस में उनतीस लाख संगठनों में आपस में लड़ रहे हैं। जो चार लाख एक्टिवेट संगठन है उसमें लड़ रहे हैं हमारे नेता और हमको लड़ा रहे हैं। तो वही नियम जो बुद्ध ने वहाँ कहा था कि भाई आपस में किलिंग नहीं करनी है, एक दूसरे को नहीं मानना है, तो वही सीख लो। आपस में एक दूसरे को मत, उसी में जीत हो जाएगी। आपस में एक दूसरे से बैर रखना बंद कर दो, उसी में जीत हो जाती है। तो ये साधारण नियम नहीं है panchseela के, ये युद्ध पे अजय नियम है, अजय नियम दिए हैं। और एक नियम नहीं होता है, जब वो panchseela का एक नियम देते हैं तो उसमें सैकड़ों नियम जुड़े हुए होते हैं। वो नियमों का बंच है, वो नियमों के पूरा का पूरा विनय पीटक की गड्डियाँ हैं। वो पाँच वीडियो मैंने बनाई है, आप उसमें देखना कि एक एक panchseela के कितने कितने नियम उसमें दिए हुए हैं। क्योंकि सामाजिक युद्ध सारे युद्धों में सबसे ज़्यादा लंबे होते हैं और सबसे ज़्यादा सावधानी से लड़े जाते हैं और सबसे ज़्यादा मेंटेन किए जाते हैं, तब वो बने रहते हैं। जो राजनीतिक युद्ध होते हैं, एक साल चलेगा, दो महीने चलेगा, तीन महीने, उधर की सेना इधर उधर कितनी सेना है, मर मरा जाएँगी, बम छोड़ दोगे तो काम खत्म हो जाएगा। मगर सामाजिक युद्ध निरंतर चलता है, निरंतर। युद्ध कभी बैठ नहीं सकता। जो बैठ जाते हैं वो गुलाम बन जाते हैं। हमारे लोग बैठ गए, गुलाम बन गए। बाबा साहब ने फिर खड़ा किया, फिर वैचारिक युद्ध चलने लगा तो जीतने लगे। तो हम जीतने लगे तो सामने वाला भी तो हारने को तैयार नहीं है ना। अगर वो सामने वाला हारने को तैयार होगा तो फिर युद्ध कहाँ हुआ? तो युद्ध तो चल रहा है। तो सामने वाला भी उसका अधिकार है, वो भी साम दाम दंड भेद छल कपट से काम करेगा, उसका राइट है, वो करेगा, तो उसको बुरा नहीं मानना चाहिए, अपनी तैयारी बढ़ा देनी चाहिए। तो अपना भी काम है, तो युद्ध तो लगातार चलता रहेगा। किसके बच्चे टट्टी उठाएँगे और किसके बच्चे अफसर बनेंगे, ये युद्ध है। किसके बच्चे पकान, पक्के मकानों में बैठेंगे और किसके बच्चे जंगलों में पेड़ों के नीचे सोएँगे, ये युद्ध है। किसके बच्चे पढ़ने के लिए बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी में जाएँगे और किसके बच्चे यहाँ छठी सातवीं आठवीं पास करके कार धोएँगे और कार चलाएँगे, ड्राइवर बनेंगे, ये युद्ध है। ये युद्ध होता है सामाजिक। किसके बच्चे एक एक नौकरी करके दो लाख रुपए कमाएँगे और किसके बच्चे पूरे दिन नौकरी करके दो सौ रुपए कमाएँगे, ये युद्ध है। किसके बच्चों को सरकारी हॉस्पिटल मिलेगा, इसमें लाल लाइन में लगे, किसके बच्चे एक बढ़िया, बहुत बढ़िया फाइव स्टार हॉस्पिटल में जाके इलाज कराएँगे, ये युद्ध है। इस युद्ध में आप क्या चाहते हो, कहाँ खड़े हो, ये सोच लो, ये तैयारी कर लो। अगर आपने सरकारी सिस्टम में, गरीबी में, भुखमरी में जाना है तो युद्ध में आने की ज़रूरत नहीं है। और आपने आपके बच्चों को बढ़िया ज़िंदगी देनी है, अपनों को खुद बढ़िया ज़िंदगी देनी है, बढ़िया लाइफ जीनी है, वैचारिक लाइफ जीनी है, जिसका संविधान में ज़िक्र है, तो फिर तुम्हारे लिए युद्ध है। तो युद्ध की तैयारी करो। आधे अधूरे मन से युद्ध लड़ोगे तो मारे भी जाओगे और जो थोड़ा बहुत है उसे भी गवा दोगे। इसलिए पूरे मन से लड़ो। तो सामाजिक युद्ध के अंदर समाज होता है। सामाजिक युद्ध के अंदर जो सेनाएँ होती हैं वो खुद समाज होती हैं। तो वो जो सेनाएँ होती हैं, जो समाज होती हैं, उनका एक काम होता है कि सामाजिक ढांचा बनाना होता है। और सामाजिक ढांचे को पुराने समय में संघ कहते थे। तो जिसका जितना बड़ा संघ, जिसका जितना बड़ा कबीला, जिसका जितना बड़ा कुनबा, वो उतना ही बड़ा सुखी रहता था, उतना ही जीतता था। तो दूसरे का छीनता था, खुद खाता था। पहले कबीले हुआ करते थे। अब चूँकि भारत गणराज्य संघ है तो संघ चलता है। बुद्ध के बाद से संघ का सिस्टम चलने लगा। तो आप कितना बड़ा संघ बना सकते हो, ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आपको कितनी बड़ी सुविधाएँ चाहिए, कितना बड़ा अच्छा जीवन चाहिए। जितना अच्छा जीवन चाहिए उतना बड़ा संघ बना लो। भारत में जो इकट्ठे हैं उनको उतनी सुविधा मिलती है। दो करोड़ सिख इकट्ठे हैं तो उनको दो करोड़ सिखों के हिसाब से सुविधा मिलती है, लेकिन ज़्यादा मिल रही है। दस साल तो उनका प्रधानमंत्री रहा है, एक प्रदेश उनके पास पूरा है, राजा वही रहते हैं और वो विदेशों में भी चले गए। आपको अगर छोटा संघ बनाना है तो और छोटा बना लो, बड़ा संघ बनाना है तो बड़ा बना लो, और सबसे बड़ा बनाना है तो सबसे बड़ा। संघ की एक ही होती है बस कि संघ बड़ा बनाने के लिए संघ में लोग कितने हैं। आपके पास सबसे ज़्यादा लोग हैं 120 करोड़ लोग हैं जो समण है। और अगर बाबा साहब ने जो इकट्ठे किए थे सारे समण S C S T OBC में, अगर ओबीसी नहीं भी समझते हैं एस टी नहीं भी समझते हैं, तो भी तीस करोड़ से ऊपर ऐसी हैं जो दिन रात दिन रात संगठन बना बनाकर काम कर रहे हैं। तो उन सारे संगठनों को यह कहना है कि भाई अलग अलग तो मरवा रहे हो, अलग अलग कौन से तुम पहाड़ तोड़ तोड़ दोगे, कौन से अधिकार ले आए और कौन से ले आओगे। एक दिन बैठ के बात करो, खुल के बता दो भाई। जब चंदा लेने आता है तब पूछो, जब मीटिंग में जाते हो तब पूछो, फ़ोन करके पूछो, लिख के पूछो, व्हाट्सएप पे पूछो, वीडियो बना के पूछो, पूछो, पूछना शुरू करो कि सत्तर साल में अलग अलग रह के कौन से अधिकार ले आए, बता नहीं पाएँगे आपको। आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ, वो भी जानते हैं कि जो अधिकार बाबा साहब लेके आए थे वो तो सारे चले गए। तो भाई तुम उस अधिकार देने के लिए संगठन बने थे या अधिकार बचाने के लिए या अधिकार बढ़ाने के लिए? जवाब नहीं होगा उनके पास में। बहुत ज़्यादा चतुर चालाक लोग हैं तो क्या कहेंगे, अरे भाई हम क्या करें, लोग इकट्ठे नहीं होते।
तो आप उनसे कहो कि लोग तो इकट्ठे होते हैं, बस तुम इकट्ठे नहीं होते। लोगों पे मत अपना मड़ो। जो काम तुमने किया है, जो पाप तुमने किया है, जो दुष्कर्म तुमने किया है, उसका सिरा लोगों पे मत चढ़ो। लोगों ने तो पूरे पैसे दिए और जैसे कहा वैसा किया, मगर तुमने ही अलग अलग संगठन बना के तोड़ा हमको। अगर तुम इकट्ठे हो जाते तो लोगों ने इकट्ठा होने के लिए कम मना किया। लोग तो पैदाइशी इकट्ठा होना चाहते हैं। इस वीदा पीपल समण संघ में ढाई सौ लोग इकट्ठे हैं क्योंकि इकट्ठा होना चाहते हैं और लगातार इकट्ठा कर रहे हैं। तो इकट्ठे होने की तो सबकी इच्छा है। ये तो अल्टीमेट ऑप्शन है हमारे पास में। अगर संगठन सारे इकट्ठे हो जाए तो ये तो आज बंद हो जाए। वही संघ बना लें, वही सब इकट्ठे हो जाए। हमें कोई अलग से संघ बनाने की ज़रूरत नहीं है। संघ तो एक ही रहेगा। हम तो हैं ही संघ में, वो भी संघ में है। जितने लोग हैं वो हो जाए, वो चलाएँ जैसे चलाना है। संघ के नियम तो वही रहेंगे। बड़े सिंपल से साधारण साधारण से नियम है। संघ का कोई नेता नहीं होता। संघ में कभी कोई नेता बनता भी नहीं। पुराना बुद्ध से और बुद्ध के पहले से जब संघ से बना हुआ है, तब से लेकर आज तक एक नाम बता दो जो कहीं लिखा हो कि ये संघ का नेता था। संघ का नेता ही नहीं होता। संघ के सारे निर्णय संघ करता है, इसलिए संघ में सभी लोग शामिल होते हैं। तो बता दो कभी संघ ने पैसा लिया हो तो। बुद्ध से पहले के संघ से लेके और अभी तक जो संघ है, अगर वो पैसा लेता हो, चंदा काटता हो, रसीद काटता हो, एक उदाहरण बता दो। अगर संघ होगा तो पैसे नहीं लेगा, क्योंकि संघ को पैसे की ज़रूरत नहीं है। संघ मनुष्य लेता है, संघ आदमी लेता है, संघ लोगों को लेता है, संघ जनबल लेता है। और लेता क्या है? वो तो होते ही उसके अंदर है, क्योंकि संघ के सारे सदस्य होते हैं, सारे मेंबर होते हैं। संघ किसी को सदस्य नहीं बनाता, पैदाइशी सदस्य होते हैं, ये उनका सदस्य होने का राइट है उनका। राइट फ्रॉम बर्थ है, जो संविधान में जैसे होता है कि जो भारत में पैदा होगा, भारत का नागरिक होगा, वैसे ही जो समण संघ में पैदा होगा, जो समण होगा, वो समण संघ का मेंबर होगा। ये जो बुद्ध मेरे पीछे जो फ़ोटो आप देख रहे हो, ये भी समण संघ के मेंबर थे। तब खाली संघ बोला करते थे, क्योंकि सब समण ही थे। बम्मड़ तो एक परसेंट से भी कम था। बम्मड़ बहुत ज़्यादा, वो भी याचक था। बम्मड़ के पास में कोई काम नहीं होता था करने के लिए, क्योंकि बाहर से आए हुए लो, लोगों की ना यहाँ इंडस्ट्री थी, ना यहाँ घर था, ना यहाँ मकान था। इसलिए आप ध्यान दोगे कि बम्मड़ कोई काम नहीं करता था। बम्मड़ आज भी कोई काम नहीं करता, क्योंकि बम्मड़ का कुछ यहाँ है ही नहीं। जो व्यक्ति यहाँ का होगा, उसका दुकान, मकान, घर, ज़मीन, जंगल, जायदाद सब होगी, तो वो काम भी करेगा, शुरू से रहता है। मगर जो बाहर से आता है, आज भी जो कोई विदेश से आता है, तो विदेश से आने वाला बंदा क्या करेगा? या तो अपनी जेब में पैसे रख के ला लाएगा, और नहीं लाएगा तो यहाँ गुरुद्वारे में खाना खा लेगा और किसी जगह यहाँ फ्री की रह लेगा। वही काम बाहर से आए हुए लोग करते हैं, तो वो कोई काम नहीं करते, वो यही काम उनका होता है, उनकी मजबूरी है। इसलिए जितने भी लोग आए, उनके पास ना स्किल थी ना काम था। जो यहाँ के लोग थे वही राजा थे, वही सारा काम करते थे, उन्हीं की खेत थे, उन्हीं के खलियान थे, वही राजा थे, वही सेनापति थे, वही सेना थे, वही वैज्ञानिक थे, वही इंजीनियर थे, वही डॉक्टर थे, वही लेखक थे, वही पढ़ने वाले पाठक थे, सब कुछ वही थे और सारा कुछ सिस्टम वही का था। तो पूरा का पूरा सिस्टम वहाँ से लेके और आज तक वही का वही है सेम, बस एक अंतर आ गया।
कि समण संघ यानी जो संघ है उसके 6743 टुकड़े हो गए या किए करेंगे। जाहिर सी बात है जो सामने वाला व्यक्ति है वो इतने बड़े समूह के साथ में कैसे डील करेगा? अगर इतना बड़ा समूह रहेगा, 6743 लोग अगर एक साथ रहेंगे, जातियों के लोग एक साथ रहेंगे या संघ एक साथ रहेगा, तो जो छोटे लोग हैं वो वही काम करेंगे जो इकट्ठे किए हुए लोग उनको देंगे। मगर अगर टुकड़े कर दिए जाएं और वो छोटा हिस्सा बड़ा हो जाए, छोटे हिस्से की संख्या 1000 है और टुकड़ों में हर एक के दो दो सी संख्या है, तो फिर वो 1000 आदमी जिसको जो काम देंगे वो करना पड़ेगा। तो इसलिए इसमें कोई अफसोस करने वाली बात नहीं है कि आज अगर कोई काम गंदा किया जाता है या गंदा काम करते हैं या लोग गंदे काम में लगे पड़े हैं तो अफसोस की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो लोग टुकड़ों में होते हैं और जो संघ में नहीं होते हैं वो वही काम करते हैं पूरी दुनिया में। और अगर ये काम नहीं करना है, अच्छा काम करना है, ज्यादा पैसा कमाना है, ज्यादा जिंदगी बढ़िया करनी है, अच्छा काम करना है, तो इकट्ठे हो जाना चाहिए। तो इकट्ठे हुए तो काम बदल गया ना। बाबा साहब आए, बाबा साहब ने इकट्ठा किया, अब करा लो उनसे पुराना काम कौन कराता है, वो उनका काम था ही नहीं, वो तो राजा थे, तो मर जाएंगे, मार देंगे, अब ना करें पुराना काम, अब तो जो होगा देखा जाएगा, मगर नहीं करेंगे तो इकट्ठे हो जाएंगे। तो इकट्ठे हो रहे हैं, तो इकट्ठे हो चुके हैं। 2 अप्रैल को इकट्ठे हो गए सारे। 2 अप्रैल को कहा भाई ये हमारा सुरक्षा का कवच है, और ये चला गया और नेताओं के हाथ से गया है, और कोई से नेता कोई बोले नहीं, तो सब संघ सड़क पे आ गया, तो वापस हो गया। तो किसानों के 3 आदेश जो खिलाफ थे उनके, वो सारे के सारे वापस करने के लिए किसान जब तक अकेले थे बात नहीं बनी, संघ में आए तो बात बन गई। तो इकट्ठे होने की तरकीब सबको आती है, उनके खून में है, उनके जीन में है, मगर समय बड़ा कम है। कोई इमरजेंसी में इकट्ठे हों उससे बेहतर है कि पहले इकट्ठे हो जाए, क्योंकि शांति में इकट्ठे हुए लोग युद्ध को टाल देते हैं। युद्ध नहीं होता। जो सेनाएं शांति में पूरी मेहनत करती हैं, अपने तलवारों पर धार चमका के रखती हैं, अपनी परेड करती रहती हैं, लगातार हु हा हुआ करती रहती हैं, दुश्मन लड़ने नहीं आता उनसे, कहता ये तो तैयार बैठे हुए हैं, इनसे क्या लड़ना है, उनसे समझौता करने आता है, भाईचारा होता है, भाईचारे की सेनाएं प्रैक्टिस करती हैं। तो अगर अभी शांति का माहौल है, अगर आप अभी इकट्ठे हो जाते हैं तो आपको युद्ध नहीं लड़ना पड़ेगा, कोई एजिटेशन नहीं करना पड़ेगा। जो लोग संघ में इकट्ठे पहले से ही हैं वो कोई सड़क पर एजिटेशन नहीं करते। आप अगर ध्यान दोगे तो हमारे अलावा कोई सड़क पर उतरता ही नहीं। इसको अच्छी तरह से ध्यान दो कि हमारे अलावा सड़क पर नहीं उतरता कोई। हमने ओबीसी को अब जगाया है तो वो थोड़ा सड़क पर आया है। भाई कौन आता है? कोई नहीं आता, क्योंकि वो संघ में है। तो हम एजिटेट करें, इकट्ठे हों, बेहतर है कि हम इकट्ठे होकर संघ बना लें तो हमको सड़क पर नहीं आना पड़ेगा, हमारा काम यहीं से हो जाएगा।
ऐसे बहुत सारे देश हैं जिनकी संख्या तीस करोड़ नहीं है और हम तीस करोड़ से ज़्यादा हैं। और ओबीसी भी समण ही है और जो लोग धर्म परिवर्तित हैं वो भी समण हैं, समण 120 करोड़ से ज़्यादा है। मगर पहली इकाई, पहली यूनिट जहाँ से इकट्ठी होगी, वहाँ से लोग जुड़ते हैं। ये संघ दोबारा आ गया, वापस बन गया तो इसमें जोड़ना है, इसको बताना है। क्योंकि सेनाओं का जो काम होता है, सेना में वो अपने वेपन को ठीक ठाक करना, अपने जो उनके वाहन हैं, ट्रक हैं, जीप है, उनको ठीक ठाक रखना, ये काम उनका होता है, अपनी सेहत को फिट रखना होता है। और सामाजिक युद्ध के अंदर लोगों से मिलना युद्ध का काम है। लोगों से जितना मिलेंगे, उतनी सेनाएँ आपकी बढ़ती जाएँगी। जितने मिलते जाएँगे, उतने लोग मिलते जाएँगे, जितने मिलते जाएँगे, क्योंकि सामाजिक युद्ध में समाज से समाज का युद्ध है। सेना का सेना से होता है, समाज का समाज से है। तो सामाजिक युद्ध लड़ने जा रहे हो, सोशल मूवमेंट में जा रहे हो तो सोसाइटी कहाँ है? आप तो छोटे छोटे टुकड़ों में, संगठनों में, उनतीस लाख संगठनों में और चार लाख एक्टिवेट संगठनों में है, सोसाइटी कहाँ है? भाई सोसाइटी में जाओगे, सोशल युद्ध लड़ोगे तो सोसाइटी तो होनी चाहिए ना, ग्रुप थोड़ी होनी चाहिए। ग्रुप का क्या काम है? इसलिए सोसाइटी बनानी है, संघ बनाना है, इसलिए जुड़ना है और जोड़ना है। अगर जीतना है, बस एक काम यही करना है और कोई दूसरा काम नहीं करना है। यही सेना का, यही सामाजिक सेना का पहला और आखिरी काम है, बाकी सारे काम अपने आप हो जाते हैं। बड़े सारे बेवकूफ़ लोग आएँगे, बड़े सारे ज्ञानी आएँगे, बड़े सारे पोथी पत्रा वाले आएँगे, बड़े सारे लेक्चर देने वाले आएँगे, बहुत सारे ऐसे लोग आएँगे जिन्होंने ज़िंदगी भर कोट टाई पहनी है, जेब में पैसे खींचे हैं, जिनको लोगों ने मंचों पे बुलाया है, उनके भाषण सुने हैं, क्योंकि लोगों को खुद पर तो यकीन होता नहीं है तो किसी को बुला लेते हैं भाषण के लिए। रिटायर विटायर लोग आएँगे बड़े बड़े फिलोसफी उठाएँगे। कहाँ की फिलोसफी लाते हैं? वहाँ से लाते हैं अंग्रेज़ों की जो राइटर है, वहाँ से उठा के लाते हैं। उनको अपने किसी देसी आदमी की जो अपना विश्व गुरु है, जो अपना बुद्ध विश्व गुरु है, या जो अपने विश्व रत्न डॉक्टर Ambedkar है, उनकी फिलोसफी समझ में नहीं आती, उनकी बात समझ में नहीं आती, अपने कबीर दास की समझ में नहीं आती, अपने रविदास की समझ में नहीं आती। उनको तो भाई विदेशी राइटर की समझ में आती है और विदेशी राइटर खुद यहाँ से लेके गए सारी चीज़ें। ये ठीक ऐसे है जैसे हमारे दिल्ली के कालका जी के अंदर कपड़े बनते हैं विदेशी कंपनियों के और यहाँ वो कपड़े पैरों में पड़े रहते हैं और उन कपड़ों को पैक करके बना के उनका छाप लगा के उनको इंग्लैंड, अमेरिका और उनको ऑस्ट्रेलिया भेज देते हैं और वहाँ से यहाँ जो मूर्ख लोग हैं वो जाते हैं और वहाँ से खरीद के लाते हैं। यहाँ वहाँ से खरीद के लाते हैं उसको सौ डॉलर में, डेढ़ सौ डॉलर में, सौ पाउंड में, दो सौ पाउंड में और यहाँ के कहते हैं देखो ये कपड़ा जब उसका लेबल देखते हैं तो देखते हैं made in India, made in Bangladesh, made in China. तो ये हालत है हमारे जो विद्वान लोग हैं कि अपना गुरु उनको गुरु नहीं दिखाई देता, अपना विश्वरत्न Ambedkar उनको विश्वरत्न नहीं दिखाई देता।
तो फिलोसफी बताएँगे, दुनिया भर की अंग्रेज़ी फिलोसफी बताएँगे। अरे भाई, अंग्रेज़ों की फिलोसफी या अंग्रेज़ों की टेक्निक अंग्रेज़ों को लाभ देगी या तुम्हें लाभ देगी? वो अंग्रेज़ इतना मूर्ख है कि तुम्हारे लिए लिखेगा। वो तो वही टेक्निक लिखेगा जो टेक्निक उसके देश में काम आती है, उसके बच्चों का काम आती है। तो हमारे देश के, हमारे महापुरुषों की टेक्निक हमारे काम आनी है। कौन समझाए उनको? इसलिए बुलाते हैं, दिमाग खराब करके चले जाते हैं। ना तो वो कहीं जुड़े हुए हैं, ना वो दो आदमी जोड़ सकते हैं और जुड़े जुड़ा है वो तोड़ जाते हैं उल्टी सीधी बातें बता के। तो ये सामाजिक युद्ध में थोड़े बहुत थोड़े बहुत कीड़े मकोड़े फोड़े टाइप के ये भी आते रहेंगे, इनसे भी सावधान रहना, क्योंकि हमें अब तक जुड़े नहीं है। और जुड़े हम इसलिए नहीं है क्योंकि हम बहुत सारे फालतू के चीज़ों में फंसे पड़े हैं। हमारे पास एक काम है, संघं शरणं गच्छामि, यानी संघ की शरण में जाना है, संघ को जाना है। संघ हमारा पहले से बना हुआ है, महापुरुषों ने बनाया हुआ है, बस संघ में जाना है। संघ में इकट्ठा होते रहेंगे, इकट्ठा होते रहेंगे, अपने आप सारे काम हो जाएँगे, जैसे पहले हुए थे, जैसे अब होते हैं। फालतू के विचार में, फालतू की बात में तब तक नहीं पड़ना जब तक संघ में सारे ना आ जाएँ। और यकीन मानिए कि जिसके पास संघ होता है उसके पास सब चीज़ होती है, क्योंकि समाज की सबसे बड़ी सेना जहाँ होगी, सारे पानी उस तरफ़ झुकेगा, सारे लोग उस तरफ़ आएँगे। कौन लड़ेगा फिर? अगर मान लो तीस करोड़ लोग इकट्ठे, उनकी एक आवाज़ है, तो तीस करोड़ कौन इकट्ठे करेगा? कर लो भाई जिसको करना है। और कोई करेगा भी तो भी आपके अधिकार सुरक्षित रहेंगे। जब दो करोड़ वालों के अधिकार सुरक्षित है तो तीस करोड़ वालों के क्यों नहीं होंगे? इसलिए बिना सोचे समझे अगर अपने बच्चों को बताना है तो सामाजिक सेना को बढ़ाना है, सामाजिक सेना में जाना है, सामाजिक वेपन तैयार करने हैं, जुड़ना है, जोड़ना है, जुड़ना है, जोड़ना है। बहुत सारी फालतू चीजें आएँगी, कभी इलेक्शन की बात करेगा, कोई धर्म की बात करेगा, कोई धर्म की बात करेगा, कोई कोई लड़कों की बात करेगा दल बल की, कोई सरकारी कर्मचारी की बात करेगा। बिना इकट्ठे हुए, बिना संघ बने कोई चीज कामयाब नहीं है। वो भी इकट्ठा करते हैं सब, तो उनसे कहना कि बाकी बात फालतू की बात में करना, पहले सब इकट्ठे हो जाओ एक साथ। तो जो लोग पैसे मांगने आए तो उनसे कहना पैसे देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, अदरवाइज़ पैसे नहीं देंगे। ये पैसे ना देने का मैसेज बहुत तेज़ी से उठ रहा है, क्योंकि समण संघ तो पैसे लेता नहीं और ना ही पूरी ज़िंदगी में कभी समण संघ पब्लिक से पैसे लेगा। तो समण संघ में राजनीति भी नहीं होती, सीधा साधा सा एजेंडा है। सारे राजनीतिक पार्टी जो समण संघ के इकट्ठे होके आ जाओ और ईवीएम हटा लाओ और संघ में अपना प्रस्ताव ले आओ, जो संघ कहेगा संघ मान लेगा। संघ तो प्रस्ताव का भूखा होता है, प्रस्ताव पास हो कुछ भी करा लो संघ से। तो समण संघ के अंदर कोई छोटा बड़ा नहीं होता। तो बुद्ध के समय कहीं कोई जाति का ज़िक्र नहीं मिलता, अशोक के समय कोई ज़िक्र नहीं मिलता, और अभी 600 साल पहले तक कोई जाति का ज़िक्र नहीं मिलता। तो हमारे यहाँ कोई जाति पाति भी नहीं होती, क्योंकि सिर्फ़ समण होते हैं हम तो। तो समण में सब हैं, यहाँ वर्ण भी नहीं होता। कोई गोरा हो सकता है वर्ण में, कोई काला हो सकता है, वर्ण भी नहीं होता, समण होना चाहिए। तो समण में सारे बराबर होते हैं, तो यहाँ सबकी चलती है। समण संघ में जब मीटिंग होती है और जब नियम बनते हैं तो कोई भी प्रस्ताव लेके आ सकता है, बहस कराए, पास करा ले और नियम बना ले। तो समण संघ में कोई भी आदमी वो प्रस्ताव लेके नहीं आ सकता जो इंडिविजुअल है, क्योंकि समण संघ का हो जाता है। तो समण संघ किसी की रोड रोटी नहीं खाता। जब भी यहाँ मीटिंग होती है, सब लोग अपनी रोटी लेके आते हैं। तो समण में कोई किराया भी अपना खर्च नहीं, किसी का नहीं खर्च करता, सब अपना अपना खर्च करते हैं। किसी कार में जाते हैं तो पैसा ले, उसको दे के देते हैं, टोल टैक्स का पैसा देते हैं, बराबर पैसा खर्च करते हैं। तो समण संघ के अंदर किसी भी हालत में कभी भी टूट नहीं हो सकती, दो समण संघ नहीं बन सकते, क्योंकि समण संघ के नियम में कहीं भी कोई ऐसी कमी नहीं है जो व्यक्ति बंटवारा करे, क्योंकि इसका कभी ज़िंदगी में अकाउंट नहीं बनेगा। तो समण संघ कोई बिल्डिंग भी नहीं बनाता, क्योंकि पूरा देश तो उसका बिल्डिंग है, पूरा देश तो उसका अपना है, वो अपने ही देश में और बिल्डिंगों को अपना कहे, अरे भाई वहाँ ठप्पा ही तो लगाना है कि ये समण संघ है, इतने सारे बिहार, इतने सारे बुद्ध बिहार, इतनी सारी सड़कें, इतने सारे पार्क, इतनी सारी ज़मीन, ये किसकी है? समण लोगों की है। तो समण संघ इन चीजों में भी नहीं जाता। समण सिर्फ़ एक काम करता है समण संघ, जो पहले करता था, अपने जन बल को, अपने लोगों को इकट्ठा करता है, संघ में लेके आता है, क्योंकि संघे शक्ति है, संघे शक्ति है। और यही युद्ध का नियम है कि जो संघ में है उसके पास शक्ति है, और जिसके पास शक्ति है उसके पास सुख है, और जिसके पास सुख है उसके पास शांति है। तो जो संघी होगा, जो समण संघी होगा, उसे सब चीज मिल जाएगी, और जो संघ से अलग जाएगा वो मारा जाएगा। जैसे कैसे मारा जाएगा? जैसे जंगल में अकेला व्यक्ति कोई घूमता है, अकेला जानवर कोई घूमता है, तो उसे कोई ना कोई जानवर खा जाता है, वो बचता नहीं है। और जो संघ में रहते हैं वो सारे के सारे बच जाते हैं। इसलिए जिद्द हमारी जोड़ने की है, जिद्द हमारी ज़िंदा रहने की है, जिद्द हमारी बचने की है, जिद्द हमारी जीतने की है। ये युद्ध है, और युद्ध में बुद्ध ने वो सारे वेपन दिए हैं, डॉक्टर Ambedkar ने वो सारे वेपन दिए हैं, कबीर दास ने वो सारे हथियार दिए हुए हैं, जितने संत महापुरुष हैं उन्होंने सारे वो हथियार दिए हुए हैं। उन्हीं हथियारों को लेकर चमका चमका कर नए नए उनमें कवर डाल के नई नई बात करके धड़ाधड़ धड़ाधड़ निकल जाना है, और एक ही काम करना है, बस किसी भी तरह से लोगों को जोड़ना है, जोड़ना है, जुड़ना है, जोड़ना है, जुड़ना है। जितने जितने जुड़ते जाएँगे उतने उतना खून बढ़ता जाएगा। इसको अजमा लेना, चाहे रोटी खाना या मत खाना। जितने जितने जुड़ते जाएँगे उतने उतने बच्चे सारे के सारे सिक्योर होते जाएँगे, सेफ़ होते जाएँगे, बचते जाएँगे। इसको अजमा लेना। जितने जितने जुड़ते जाएँगे उतने उतने मनोबल ऊँचा होता जाएगा, इसको चेक कर लेना। जितने जितने जुड़ते जाएँगे उतने उतने भविष्य अच्छा होता चला जाएगा, इसको अजमा लेना। और जितने जितने जुड़ते जाओगे, जितने जितने जुड़ते जाओगे, उतनी उतनी उम्र बढ़ती जाएगी, इसको भी चेक कर लेना। इसलिए सारे काम अच्छे करने हैं तो सिर्फ़ जुड़ना है, जुड़ना है, जुड़ना है, जुड़ना है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ततियंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयं sangha शरणं गच्छामि।
साधु साधु।